नमस्कार साथियों, आधुनिक भारत की वैकल्पिक श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। यह श्रृंखला का पहला सेशन है और प्रतिदिन दो से तीन सेशन आपको इस श्रृंखला के प्राप्त होने वाले हैं। यह पूरी श्रृंखला यूपीएससी को ध्यान में रखकर तैयार की गई है। मेरा नाम है मनोज कुमार और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। इस सेशन का पहला प्रश्न है, यूरोपीय कंपनियों के आगमन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आपका पहला कथन है, वास्को डी गामा भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा था। बिल्कुल ठीक है, और जमोरिन ने वहां इसका स्वागत किया था। दूसरा, पुर्तगाली व्यापारियों ने भारत के कालीकट, गोवा, दमन व दीव तथा हुगली में अपनी कोठियां स्थापित की, भी बिल्कुल ठीक है। तीसरा कथन देखिए, पांडिचेरी पर कब्जा करने वाली पहली और आखिरी शक्ति पुर्तगीज थे। जी नहीं, ये गलत है। यहाँ डचों ने भी अपना कब्जा किया है, अंग्रेजों ने भी अपना कब्जा किया है। आप इस प्रश्न का सही उत्तर से पहले एक बार जो है इस प्रश्न की व्याख्या देख लीजिए। देखिए, पांडिचेरी में सर्वप्रथम पुर्तगीजों ने अपना उपनिवेश स्थापित किया था, परंतु कुछ समय के बाद डचों के नियंत्रण में आ गया था। अंग्रेजों ने सत्रह सौ तिरानवे में पांडिचेरी पर अधिकार किया था और अठारह सौ चौदह में जब पेरिस की संधि हुई थी तब इसे फ्रांस को वापस कर दिया गया था। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पहला और दूसरा कथन तो इसका बिल्कुल ठीक है, जबकि तीसरा कथन गलत है, अर्थात आपको सही का चयन करना है जो है ए। प्रश्न नंबर दो, आपको सामने स्क्रीन पर दो सूचियां दिखाई दे रही हैं। एक तरफ तो जो है यात्री हैं और दूसरी तरफ जो है संबंधित उनके देश दिए हुए हैं। देखिए, आपको सबसे पहले तस्मान दिया हुआ यात्री रहा है, दूसरा फिर कैप्टन कुक, तीसरा कोलंबस और चौथा वास्को डी गामा। और देश में आपको पुर्तगाल, स्पेन, ब्रिटेन और हॉलैंड दिया हुआ है। आप एक बार जो है इनकी व्याख्या को देख लीजिए। जो वास्को डी गामा था वो पुर्तगीज का यात्री था, इसने भारत की खोज की थी। और जो कैप्टन कुक था वो ब्रिटेन का यात्री था, इसने ऑस्ट्रेलिया की खोज की थी। जबकि तस्मान जो हॉलैंड का निवासी था उसने वान डिमसलैंड या तस्मानिया या न्यूजीलैंड की खोज की थी। स्पेन यात्री कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। अब आपको सही कूट का चयन करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो इसका तीन, दूसरा एक और चार, मतलब तीन दो एक चार जो है इसका सही कथन है। कूट में ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। प्रश्न नंबर तीन, हॉकिंस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन एक देखिए आप, सोलह सौ आठ ईस्वी में कैप्टन हॉकिंस अकबर के नाम जेम्स प्रथम का पत्र लेकर आया, जिसका जहांगीर ने स्वागत किया। देखो ये तो बिल्कुल गलत है। ये पत्र जो है जेम्स प्रथम का जो लाया था वो थॉमस रो लाया था और फ्रेंड फॉरएवर नाम का पत्र था। तो पहला कथन तो हो गया गलत। दूसरा देखिए, जहांगीर ने हॉकिंस को खान की उपाधि दी और 400 का मनसब नियुक्त किया था, बिल्कुल, क्योंकि हाकिंस ने जो है जहांगीर के सामने घुटने टेके फारसी में बात कही, तब इसको कहा कि आप तो इंग्लिश खां हो, इंग्लिश खां की उपाधि दी थी, 400 का मनसब भी नियुक्त कर दिया था। तीसरा देखिए, हॉकिंस ने सूरत में व्यापारिक कोठी स्थापित करने की अनुमति मांगी, बिल्कुल ठीक है। दूसरा और तीसरा इसका बिल्कुल ठीक है, जो विकल्प सी में निहित है। आप जो है इसको व्याख्या में भी देख सकते हैं। सोलह सौ आठ ईस्वी में हॉकिंस जहांगीर से मिला, उसने जहांगीर से फारसी में बात की, जिससे प्रभावित होकर जहांगीर ने उसे इंग्लिश खां की उपाधि दी। सोलह सौ पंद्रह अट्ठारह ईस्वी के मध्य टॉमस रो जो है जहांगीर के दरबार में आया था, जेम्स प्रथम का राजदूत था और जो पत्र लाया था वो जो है फ्रेंड फॉरएवर का था, उसका नाम था। और यहाँ जो है प्रश्न में गलत लिखा हुआ है, यहाँ कैप्टन हॉकिंस को बताया गया है कि ये जेम्स प्रथम का पत्र लेकर आया था। चलिए प्रश्न नंबर चार, पुर्तगीजों ने भारत में प्रथम दुर्ग का निर्माण किस स्थान पर किया था? तो आपको पता ही होना चाहिए, 1503 में अल्फांसो अल्बुकर्क ने कोचीन में दुर्ग बनवाया था, तो विकल्प सी इसका सही उत्तर है। आप व्याख्या को देख लीजिए, अल्फांसो द अल्बुकर्क द्वारा 1503 में कोचीन में प्रथम दुर्ग का निर्माण करवाया गया था, जो पुर्तगीजों का पहला दुर्ग था। इसके बाद जिद्दी व कन्नौर में पुर्तगाली द्वारा जो दुर्गों का निर्माण करवाया गया वो था फ्रांसीसी द अल्मीडो द्वारा 1505 ईस्वी में। प्रश्न नंबर पाँच, अंग्रेजों ने सुनहरा फरमान किस राज्य के शासक से प्राप्त किया था? आपके विकल्प चार इस प्रकार हैं, ए बंगाल के नवाब, बी बीजापुर के सुल्तान, या सी गोलकुंडा के नवाब या सुल्तान, या फिर डी अवध के नवाब। इसका जो सी है गोलकुंडा के सुल्तान बिल्कुल सही है। आप व्याख्या को एक बार देख लीजिए। 1632 ईस्वी में अंग्रेजों को गोलकुंडा के सुल्तान से सुनहरा फरमान प्राप्त हुआ था। इसके तहत कंपनी को अधिकार प्राप्त था कि वह 500 पैगोड़ा वार्षिक कर के बदले गोलकुंडा के सभी बंदरगाहों से बेरोक टोक व्यापार कर सकते हैं। चलिए प्रश्न नंबर छह को देखिए। आपको कथनों पर विचार करना और सही का चयन करना है। देखिए, कलकत्ता का संस्थापक जॉब चार्नॉक था। दूसरा देखिए, बंबई का वास्तविक संस्थापक जेराल्ड अंगियार था। पहला भी सही है, दूसरा भी सही है। अब आप तीसरा देख लीजिए, मद्रास की स्थापना फ्रैंको मार्टिन ने की थी। जी नहीं, फ्रांसिस डे ने की थी। मतलब मद्रास की स्थापना फ्रांसिस डे ने की थी, ये जो है गलत हो गया। पांडिचेरी का प्रथम गवर्नर फ्रांसिस डे था, नहीं, ये फ्रैंको मार्टिन था, तो ये भी गलत है। तीसरा और चौथा सही है, पहला और दूसरा बिल्कुल ठीक है, तो विकल्प बी जो है इसका सही उत्तर है। प्रश्न नंबर सात, आपको एक तरफ राज्य मिलेंगे और दूसरी तरफ मिलेंगे उनके संस्थापक। देखिए अवध जो है, अवध के संस्थापक थे सादत खां, बुरहान मुल्क, आपको पता भी इनकी कोई संतान नहीं थी। और हैदराबाद के जो थे वो थे चिन खलीज खां, बंगाल के जो थे वो थे मुर्शिद कुली खां और कर्नाटक के सादुल्ला खां। तो चार तीन दो एक इसका बिल्कुल सही है, जो बी में निहित है। प्रश्न नंबर आठ, फर्रुख सियार द्वारा 1717 ईस्वी में जारी फरमान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य? आपको गलत कथन की पहचान करनी है। आप एक देखिए, कंपनी को बंगाल के दीवान की अनुमति से कलकत्ता के पास अड़तीस गाँव की खरीदने की अनुमति प्राप्त हो गई थी, बिल्कुल ठीक है। यदि मुगल साम्राज्य के हित में हो तो कंपनी द्वारा शाही मुद्रणालय के उपयोग की अनुमति भी दी जा सकती थी, भी बिल्कुल ठीक है। तीसरा देखिए, सूरत में दस हजार वार्षिक कर के बदले आयात निर्यात कर से मुक्ति थी, भी बिल्कुल ठीक है। चौथा देखिए, मुगल सम्राट के टकसाल में डाले गए सिक्कों से ही अंग्रेज व्यापारी लेन देन करेंगे, जी नहीं, इनको यहाँ भी छूट दे दी गई थी, कोई मनमर्जी से धातु से कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि प्रश्न नंबर आठ का जो गलत कथन है वो है डी। प्रश्न नंबर दो, भारत में डेनिश कंपनी के आगमन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कथन देखिए, 1616 ईस्वी में डेनिश कंपनी का आगमन हुआ, बिल्कुल ठीक है। दूसरा देखिए, 1620 ईस्वी में डेनिश कंपनी ने ट्रावनकोर में व्यापारिक केंद्र खोला है, भी बिल्कुल ठीक है। और तीसरा देखिए, डेनिश कंपनी ने सेरामपुर में अपना मुख्यालय बनाया, सेरामपुर पड़ता है बंगाल में, यूपी पीसीएस में पूछा भी गया, ये भी बिल्कुल ठीक है। पहला, दूसरा, तीसरा तीनों ठीक है, सही कथन की पहचान करनी है जो निहित है डी में। प्रश्न नंबर दस, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, कोलबर्ट की अगुवाई में द इंदेश ओरिएंटल नाम की फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ, ये भी बिल्कुल ठीक है। कोलबर्ट जो मंत्री थे बोनापार्ट के, उसने ही तो कंपनी बनवाई थी और ये सरकारी कंपनी थी, तो ये बिल्कुल सही है। दूसरा, पांडिचेरी में फोर्ट लुई की स्थापना की गई थी, बिल्कुल ठीक है। तीसरा, यूरोप में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध के कारण भारत में फ्रांसीसी अंग्रेज युद्ध की शुरुआत थी, जिनको कर्नाटक युद्ध के नाम से हम जानते हैं, भी बिल्कुल ठीक है। भारत में फ्रांसीसी अंग्रेज युद्ध में अंग्रेजों की विजय हुई, बिल्कुल ठीक है। और फ्रांसीसी जो है बिल्कुल सिमट कर रह गए पांडिचेरी तक। तो चारों विकल्प जो हैं इसके बिल्कुल ठीक हैं। आपको सही कथन की पहचान करनी है जो निहित है डी में। उम्मीद है जो क्विज है आपके लिए रोचक रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्विज में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।